कैसे हैं सभी दोस्त? आ जाइए, चलिए बनाते हैं कुछ तीज के लिए और वो भी बहुत ही Instent. तो दो स्वीट्स आपके साथ शेयर करूँगी और वो झटपट बनने वाली, क्योंकि आजकल टाइम की बहुत कमी होती है। तो आज हम झटपट स्वीट्स बनाएँगे। तो यहाँ मैंने पनीर लिया है, छेना बनाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है, इसलिए चलिए तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने पनीर लिया है, ये लगभग 120 या 130 ग्राम पनीर है और इसको हम कर लेंगे कद्दूकस, जिससे कि इसमें कोई भी गुठली ना रहे। अब हमें इसे अच्छे से हाथों से मलना है, सॉफ्ट हो जाए। तो इसमें भी बहुत टाइम नहीं लगेगा, बिल्कुल मत घबराइए। बस इसे हमें हथेली से थोड़ी सी देरी हम इसे मलेंगे और ये एकदम मलाई जैसा सॉफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है और जितना वीडियो आपसे लगभग शेयर कर रही हूँ उतना ही समय इसमें लगा है। तो आप इसे झटपट बना सकते हैं। यहाँ मैंने मिल्क पाउडर लिया है, ये मैं दो चम्मच इसमें मिल्क पाउडर ऐड कर रही हूँ। दो चम्मच पाउडर शुगर लेंगे। तो ये नॉर्मल वाली शुगर थी जिसको कि मैंने मिक्सर जार में डाल के पीस लिया, तो ये बन गई पाउडर शुगर। बस इसे ऐड कर देंगे, इसमें सिर्फ दो चम्मच डालिए और ढाई चम्मच मैंने डेसिकेटेड कोकोनट लिया है, जो कि इस रेसिपी को बहुत ही अच्छी सी टेस्ट दे देगा। तो चलिए आगे की तैयारी करते हैं। अब इसमें डाल देंगे हम इलायची पाउडर, ये भी बहुत अच्छा टेस्ट लेके आएगा, खुशबू लेके आएगा। और बस अब इसको हाथों से अच्छे से मल लेना है, जिससे कि जो सारी चीज़ें हमने इसमें डाली हैं वो पनीर के अंदर एक जैसी मिक्स हो जाए, बिल्कुल मतलब अच्छा सा एक डो तैयार हो जाए। ये लीजिए डो भी तैयार हो गया। इन सारी चीज़ों में टाइम बिल्कुल भी नहीं लग रहा। बस अब आप एक बाइट लीजिए, जितनी बड़ी आपको ये रेसिपी या स्वीट बनानी है तो बस उतना बड़ा हमें एक बाइट लेना होगा पेड़े की तरह। इसको हम फ्लैट करेंगे और क्रैनबेरी लगाएंगे। तो मेरे पास क्रैनबेरी रखी हुई थी, मैंने वो डाल दी। आप इसके अंदर किशमिश भी रख सकते हैं, कुछ भी रख सकते हैं। अब बस इसको करेंगे रोल, हल्का सा फ्लैट, और इसे डेसिकेटेड कोकोनट में कर लेंगे कोट। अब ये बिल्कुल बहुत ही सुंदर दिखेगी। और हल्का सा फ्लैट करने के बाद इसमें लगाऊंगी मैं ये जस्ट जेली। बच्चों को भी ये स्वीट बहुत पसंद आएगी।
तो बाबू चलिए जेली निकल गई हमारी।
जैसे ही मैंने बना के रखी एकदम से साफ़ हो गई।
और अच्छा लग रहा है।
तो आप इसे Instent बना सकते हैं। आपके यहाँ कोई गेस्ट आने वाला हो आप इसे बना लीजिए, बहुत जल्दी बनेगी। अगर कोई फेस्टिवल है, आपको टाइम नहीं है तो भी ये झटपट बनेगी।
इस मिठाई को बनने में बिल्कुल भी देर नहीं लगेगी, ना कोई मेहनत और ना कोई झंझट। तो फटाफट बना लीजिए इसे तीज के लिए। बहुत ही स्पेशल सी मिठाई है, झटपट बनेगी बिना गैस जलाए और सब आपकी बहुत ही तारीफ करेंगे। तो इसे एक बार जरूर बनाइए, पसंद आए तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा चैनल।
और दूसरी मिठाई हम बनाएंगे मिक्सर जार में, बिल्कुल बिना गैस जलाए। तो दूसरी भी मिठाई बहुत टेस्टी, हेल्दी, बिना शुगर डाले। तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने डेसिकेटेड कोकोनट लिया है। इसके अलावा अगर यहाँ पे आपके पास सूखा नारियल है तो उसे भी आप काट लीजिए और मिक्सर जार में डाल के ग्राइंड कर लीजिए, तो भी आपका काम बन जाएगा।
थोड़े से मैंने काजू लिए और थोड़े से बादाम, साथ में थोड़े से मैंने अखरोट लिए। तो इन सारी चीज़ों को डेसिकेटेड कोकोनट के साथ में मैं डाल दूँगी और अब हम इसे कर लेंगे ग्राइंड। तो हमें बिल्कुल इसको पाउडर जैसा बना देना है और देखना तेल भी इसमें से हल्का हल्का रिलीज़ हो जाता है तो ये एकदम बहुत ही अच्छे से एकदम ग्राइंड हो जाता है। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी ये किशमिश। तो ये दो बड़ा चम्मच किशमिश है और अगर आप किशमिश ऐड नहीं करना चाहते तो दूसरी चीज़ मैं जो ऐड करूँगी उसे भी आप ऐड कर सकते हैं। या मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दिया अच्छे से टेस्ट के लिए और चार पांच ये मैंने खजूर ऐड कर दिए। तो ये शुगर का भी काम करेंगे और इस रेसिपी को टेस्ट भी देंगे। और ये सारी रेसिपी झटपट बनती है। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, बिल्कुल बिना सब्सक्राइब करे मत जाना, नहीं तो ये रेसिपी पक्का अच्छी नहीं बनेगी। और यहाँ देखिए अब लड्डू को कर लेंगे, मतलब लड्डू बना लेंगे इससे, और जितना बड़ा आप बनाना चाहे बना सकते हैं। तो हमारे लड्डू बन के तैयार हो गए हैं। तो आप भी जल्दी से बनाएं, खाएं पिएं और इंजॉय करें।